कॉटन में गिरावट की बन रही संभावना। जी हाँ, कॉटन में निकट भविष्य में घरेलू बाजार में भाव घटकर तैंतालीस हजार रुपये प्रति गांठ पर आने की आशंका जताई गई है और उसके बाद भाव धीरे धीरे गिरकर चालीस हजार रुपये प्रति गांठ के स्तर के निचले स्तर तक भी पहुँच सकता है। आपको बता दें कि वैश्विक बाजार में बिकवाली और देश में इस साल अच्छी फसल रहने की संभावना से भारत में प्रमुख मंडियों बाजारों में हाजिर की कपास की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। पिछले हफ्ते कीमतों में करीब साढ़े तीन फीसद से चार फीसद की गिरावट आई थी। वहीं दूसरी ओर अमेरिका में सूखे की वजह से एक मिलियन मीट्रिक टन फसल कम रहने और पाकिस्तान में विनाशकारी बाढ़ की वजह से जीरो दशमलव पाँच मिलियन मीट्रिक टन फसल क्षतिग्रस्त होने के तथ्य को नज़रअंदाज करते हुए आईसीआई कॉटन दिसंबर वायदा में जून 2022 के मध्य के बाद में सबसे बड़ी साप्ताहिक गिरावट दर्ज की गई और भाव फिसलकर एक सौ तीन दशमलव दो एक सेंट प्रति पाउंड पर बंद हुआ। वहीं बाजार जानकारों का कहना है कि चीन में लॉकडाउन और अमेरिका में मंदी की घबराहट से commodity Market में नेगेटिव रुझान है। अब कॉटन Market में वैश्विक सप्लाई में तेज गिरावट और वैश्विक बाजार में संभावित मंदी के बीच कड़ा मुकाबला होगा, जिसकी वजह से मांग कम हो सकती है। हालाँकि अमेरिका, ब्राजील और पाकिस्तान में फसलों को काफी गंभीर नुकसान हुआ है, जिससे प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कॉटन का लॉन्ग टर्म आउटलुक अभी भी पॉजिटिव है। हरियाणा के पलवल जिले में 2022-23 सीजन के लिए रो कॉटन की आवक निर्धारित अक्टूबर एक की तुलना में बहुत पहले देखने को मिल रही है। हालाँकि नए कपास की कुल दैनिक आवक 500 गांठ से कम दर्ज की गई थी। कारोबारियों का कहना है कि नई कपास की कीमत लगभग निन्यानवे सौ से दस हजार रुपये प्रति क्विंटल दर्ज की गई है, जबकि पिछले साल कपास की फसल की बिक्री तकरीबन पाँच हजार प्रति क्विंटल पर हुई थी। सितंबर 2022 के पहले हफ्ते में हरियाणा और पंजाब के अन्य हिस्सों के बाजारों में कच्चे कपास के आने की उम्मीद है। वहीं अक्टूबर 2022 के पहले हफ्ते से राजस्थान और दक्षिण भारत की मंडियों में भी कपास आने की संभावना जताई गई है। गिरावट के बाद अमेरिकी डॉलर इंडेक्स में एक बार फिर मजबूती का रुझान शुरू हो गया है और सुरक्षित निवेश मांग होने से भाव 21 साल की नई ऊंचाई पर पहुँच गया है। commodity का अमेरिकी डॉलर के साथ नकारात्मक संबंध है, खासकर अमेरिका से निर्यात होने वाली commodity से इसका नकारात्मक रिश्ता है। वहीं 2 सितंबर 2022 तक देश भर में कपास की बुआई एक सौ पच्चीस लाख सत्तर हजार हेक्टेयर में हो चुकी है, जो कि पहले की समान अवधि की तुलना में एक सौ सत्रह दशमलव सात लाख हेक्टेयर की तुलना में सात फीसदी ज्यादा है। Bureau report, market times TV.